हेलो दोस्तों, मैं अंकित सिंह आप सभी लोगों का WisdomHub Study पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं अनअकैडमी पर पिछले डेढ़ वर्षों से पढ़ा रहा हूं। वहां पर मेरे द्वारा 29 कोर्सेज डिज़ाइन किए गए हैं, जिसमें 300 वीडियो शामिल है। WisdomHub Study पर मैं एक UPSC 2020 prelims fact series चला रहा हूं, जिसमें हम प्रतिदिन शाम को सात से साढ़े सात बजे के मध्य एक ऑफलाइन वीडियो अपलोड करते हैं, जिसके माध्यम से हम आप लोगों के पास चार से पाँच टॉपिक को डिस्कशन करते हैं। वह डिस्कशन इस प्रकार का होता है, जानकारी इस प्रकार की होती है जिस प्रकार की upsc डिमांड करता है। उन सभी तथ्यों को हम बताने की कोशिश करते हैं current affairs से जोड़ करके और तथ्यों को जो कि उसकी स्टैटिक पोर्शन है, ताकि आपको मदद साबित हो सके ये पूरा वीडियो। ये वीडियो की पाने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, जहां पर आपको एक विशेष प्रकार से UPSC 2020 prelims fact series के नाम से एक प्लेलिस्ट दिखाई देगा। वहां पर ये सारे वीडियो मिल जाएंगे। अभी तक यहाँ पर 29 वीडियोस अपलोड कर चुके हैं मैं, ये आप लोगों के सामने तीसवा वीडियो है। तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे? इसमें हम पढ़ेंगे चिंदू यक्षगानम के बारे में। दूसरा टॉपिक रहेगा यहाँ पर थ्वाइट्स ग्लेशियर के बारे में। तीसरा टॉपिक रहेगा यहाँ पर थाना टो तोठेरी स्तेस के बारे में। चौथा रहेगा यहाँ पर national institute of smart government के बारे में। पांचवा पढ़ेंगे हम सिद्दी जनजाति के बारे में। और छठवां रहेगा यहाँ पर डार्क फाइबर के बारे में। तो ये छह टॉपिक रहेगा जिसके बारे में हम जानकारी देंगे आपको विशेष प्रकार से, जो इसमें हमारे एग्जाम में फ़ायदेमंद होगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला टॉपिक है यहाँ पर चिंदू यक्षगानम। तो चिंदू यक्षगानम जो है तेलंगाना में प्रचलित है। ये यह एक विशेष प्रकार का प्राचीन लोक नाट्य है, जिसे आप तस्वीर में देख सकते हैं कि ये इस प्रकार से परफॉर्म किया जाता है। तो इस मुख्य बिंदुओं की अगर हम बात करें तो देखेंगे कि यह एक प्राचीन कला है जो कि दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व से विकसित हुई थी। यह कर्नाटक के यक्षगानम से मिलती जुलती है। यह लोक नाट्य कला, नृत्य, संगीत, संवाद, पोशाक, मेकअप और मंच तकनीकों को आपस में एक साथ संकलित करती है ये पूरी की पूरी नाट्य कला। तेलुगु भाषा में चिंदू का अर्थ होता है कूदना, और यक्षगान को प्रस्तुत करते समय प्रस्तुतिकर्ता जो होता है वो बीच-बीच में विशेष प्रकार से छलांग लगाता है। तो उसी छलांग लगाने की वजह से ही इस पूरे के पूरे परफॉर्मेंस को यहाँ पर चिंदू यक्षगानम के नाम से जाना जाता है। माना यह भी जाता है कि चिंदू शब्द यक्षगान कलाकारों की जाति है जो कि चिंदू मडीगा से आया हुआ है, जो कि मडीगा अनुसूचित जाति की एक विशेष प्रकार की उपजाति है। चिंदू यक्षगानम को चिंदू भागवतम भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें वर्णित अधिकांश कला कहानियाँ भागवतम से संबंधित है। भागवतम का संबंध भागवत पुराण से है, जो कि भगवान विष्णु के उपासकों के इतिहास पर आधारित है। तो दोस्तों, इसके माध्यम से मैंने आप लोगों को बताने की कोशिश किया कि चिंदू यक्षगानम क्या है, यह क्यों महत्व रखता है, और ख़ासकर ये इसलिए महत्व रख सकता है क्योंकि ये जो है अनुसूचित जनजाति से संबंधित है, उसकी उपजाति से संबंधित है, इस वजह से यह और विशेष प्रकार का ये आर्ट एंड कल्चर से संबंधित है, इस वजह से महत्व का है। इसलिए आपको याद रखना है इसके महत्वपूर्ण तथ्यों को।
अब हम बात करते हैं दूसरे टॉपिक के ऊपर, जो कि यहाँ पर थ्वाइट्स ग्लेशियर के बारे में। तो थ्वाइट्स ग्लेशियर की जब हम बात करते हैं तो हमें समझना पड़ेगा हमारी क्लाइमेट चेंज को। तो इसी के ऊपर एक रिसर्च किया गया है जो कि न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने अंटार्कटिका क्षेत्र में थ्वाइट्स ग्लेशियर के नीचे जो गर्म जल है उसकी, उसके बारे में पता लगाया है, जिसकी वजह से जो ग्लेशियर है, ग्लेशियर्स में तेज़ी से पिघल रही हैं। तो ये आप यहाँ पर देख रहे हैं डाई पूरे मैप में कि पूरा अंटार्कटिक क्षेत्र है। फिर यहाँ पर आप इसमें देखेंगे कि ये वाला इंडियन ओशन है, फिर यहाँ पर अटलांटिक ओशन है, फिर यहाँ पर पैसिफिक ओशन है, फिर यहाँ पर यहाँ पर से देखेंगे आप सदर्न ओशन है। तो इनमें जिस प्रकार से बदलाव हो रहा है, जिस तरीके से इसमें पिघलाव हो रहा है, तो ये पूरा ग्लेशियर है, ग्लेशियर ये पिघल रहे हैं। तो इसके बारे में रिसर्च किया है न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने। तो उन्होंने कुछ यहाँ पर कॉन्सिक्वेंसेस निकाले हैं, कुछ परिणाम निकाला है, जिसकी वजह से यहाँ पर उन्होंने समझाने की कोशिश की है पूरी दुनिया को। तो यहाँ पर उनके द्वारा बोला गया है कि इस ग्लेशियर का जो आकार है वह लगभग ब्रिटेन के आकार के बराबर है। इस ग्लेशियर के सबसे विस्तृत स्थान को की अधिकतम जो चौड़ाई है वो 120 किलोमीटर है। इसका क्षेत्रफल की बात करें तो इसका क्षेत्रफल 1.9 लाख वर्ग किलोमीटर है। अपने विस्तृत आकार के कारण इसमें समुद्री जल स्तर को आधा मीटर से अधिक बढ़ाने की क्षमता है यदि यह पिघलता है तो। इसके बाद अध्ययन में यह भी पाया गया है कि पिछले 30 वर्षों में इसकी जो बर्फ़ पिघलने की दर है वो दोगुनी हो गई है। प्रतिवर्ष बर्फ़ के पिघलने से समुद्र का जो जल स्तर है उसमें 4% की बढ़ोतरी भी दर्ज की जा रही है, ऐसा इन्होंने अनुमान लगाया है। फिर जो शोधकर्ताओं का अनुमान यह भी है कि यदि इसके पिघलने की दर इसी तरह बरकरार रही, जो कि अभी वर्तमान में है 2020 में, तो यह 2200 से लेकर 900 वर्षों के मध्य समुद्र में ये पूरी तरह से पिघल के समा जाएगा और जो समुद्र का जल स्तर है वो आधा मीटर के आसपास बढ़ जाएगा। और यदि आधा मीटर के आसपास बढ़ जाता है जल जल स्तर इसका, तो ऐसा कहा जा सकता है, माना जा सकता है कि ऐसे बहुत सारे जो कोस्टल वाले क्षेत्र हैं और जो छोटे-छोटे आइलैंड हैं वो डूब जाएंगे। तो ये एक पूरी तरीके से भयानक स्थिति सामने प्रस्तुत कर रहा है, जो कि हमारे मतलब इंसानों के द्वारा ही जन्म दिया गया है क्लाइमेट चेंज के रूप में। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस तस्वीर में कि यहाँ पर ये जो मैं डायग्राम दिखाया गया है, यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो आइसबर्ग्स हैं ये धीरे धीरे पिघल रही हैं और पिघलने की वजह से क्या हो रहा है कि इसके जो खंड है वह पानी के रूप में तब्दील हो रहा है। पानी में तब्दील हो रहा है तो जो ओशन का जो वाटर लेवल है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। तो यह बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर नुकसानदायक साबित हो सकता है मानव सभ्यता के लिए। फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि जो ग्राउंड, यहाँ पर शब्द यूज किया जाता है कुछ किस विशेष प्रकार के ग्राउंडिंग लाइन और ग्लेशियर के पिघलने का जो अध्ययन किया गया उसके भी कुछ परिणाम सामने आए हैं। तो शोधकर्ताओं ने थ्वाइट्स ग्लेशियर्स के ग्राउंडिंग जोन या फिर हम कहें कि ग्राउंडिंग लाइन पर हिमांक बिंदु से सिर्फ दो डिग्री ऊपर जल होने की सूचना दी है। अंटार्कटिक आइस शीट की जो ग्राउंडिंग लाइन का हिस्सा है, जहां ग्लेशियर महाद्वीप सतह के साथ स्थायी ना रहकर तैरते रहते हैं, शेल्फ बन जाते हैं, तो इस वजह से क्या है कि ग्राउंडिंग लाइन का जो स्थान है वो ग्लेशियर के पीछे हटने की दर का एक संकेतक भी है। जैसा आप इस पूरे डायग्राम में देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये पीछे हट रहा है और किस प्रकार से आई आइसबर्ग्स ब्रेक हो रहे हैं। फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि जब ग्लेशियर्स पिघलते हैं और उनके भार में कमी आ जाती है तो वे उसी स्थान पर तैरते रहते हैं, कुछ इस प्रकार से। आप यहाँ पर देखेंगे कि इस आइस, ये जो पूरा का पूरा आइस था, इसे ये ब्रेक हो गया, तो ब्रेक होने के बाद ये पिघल रहा है पानी में। तो कुछ इसी प्रकार को यहाँ पर बताने की कोशिश की जा रही है कि जब वो आइसबर्ग से ब्रेक होते हैं तो उनमें, उनके भार में कमी आ जाती है, जिस वजह से वो पानी में तैरते रहते हैं। ऐसी स्थिति में जो ग्राउंडिंग लाइन अपनी यथास्थिति से पीछे हट जाता है। ये देखिए आप, जो इसका ग्राउंडिंग लाइन था यहाँ पर, तो ये अपने आप से पीछे हट जाता है यहाँ से ये, क्योंकि इसके अलग-अलग टुकड़े हो जाते हैं। तो पीछे हट जाने से क्या होता है कि यह समुद्री जल में ग्लेशियर्स के अधिक नीचे होने की स्थिति को दर्शाता है। इससे संभावना बढ़ जाती है कि यह तेज़ी से पिघल रहा है। परिणाम स्वरूप पता चलता है कि ग्लेशियर्स तेज़ी से बढ़ रहा है और बाहर की ओर खिंचाव हो, होने के साथ पतला हो रहा है, और अंततः क्या होता है कि जो ग्राउंडिंग लाइन कभी भी पीछे हट सकती है। तो ये देख सकते हैं आप कि ये जो लाइन है, ये जो पी, ये पिघल रहा है तो ये पीछे आती जा रही है लाइन। तो इस प्रकार से ये ऐसा शिलाखंड इसके टूटने की संभावना बढ़ जाती है और इस वजह से ये नुकसानदायक साबित हो सकता है। फिर यहाँ पर आइसफिन शब्द यूज़ किया जा गया है, तो आइसफिन का मतलब क्या होता है? तो देखिए, वैज्ञानिकों ने ग्लेशियर्स की सतह से नीचे गर्म जल का पता लगाने के लिए आइसफिन नामक एक महासागर संवेदी उपकरण का प्रयोग किया है, जिसे 600 मीटर गहरे और 35 सेंटीमीटर चौड़े छेद के माध्यम से बर्फ की सतह के नीचे प्रवेश कराया जा सकता है। उसी आइसफिन के माध्यम से यहाँ पर ये सारी पूरी स्टडी को अंजाम दिया गया है। फिर यहाँ पर जो थ्वाइट्स ग्लेशियर्स होते हैं, इनके क्या महत्व है? तो थ्वाइट्स ग्लेशियर्स की अगर हम बात करें तो थ्वाइट ग्लेशियर जो है अंटार्कटिका क्षेत्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण है ये, क्योंकि यह समुद्र में स्वतंत्र रूप से बहने वाले बर्फ़ की गति को धीमा कर देता है। यदि बर्फ़ की गति को धीमा कर देगा तो उसके पिघलने की जो दर होगी वो धीरे मा हो जाएगी, तो ये इसलिए इसका महत्व ज़्यादा है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर थाना टोथे टोथेरी स्तेस के बारे में। तो देखिए, थाना टोथेरी स्तेस जो है, तो इसके बारे में क्या हुआ कि वैज्ञानिकों ने पता लगाया है कि कनाडा के अल्बर्टा में वर्ष 2010 में पाया गया डायनासोर का एक जीवाश्म इसकी नई प्रजाति टायरा टायरानोसोर की है। ये आपको याद रखना है कि टायरानोसोर की है ये। तो इसमें क्या पाया इन्होंने, किस प्रकार से स्टडी करी इन्होंने कि ये सारी जानकारी प्राप्त हुई। तो देखिए यहाँ पर आप डायग्राम देख रहे हैं जो कि एक डायनासोर्स की है। तो वैज्ञानिकों ने इसे जो नाम दिया है वो क्या दिया है, तो देखिए थानाटोथेरी स्तेस जो नाम दिया गया है इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब यहाँ पर यह होता है कि reaper of death, reaper of death इसका नाम मतलब नाम होता है। तो डायनासोर्स बड़े मांसाहारी डायनासोर में से एक थे जिनकी खोपड़ी ऊंची, बड़ी बड़ी एवं ऊंची थी। तो ये देखिए इनकी जो खोपड़ी बड़ी एवं ऊंची थी, तो इसमें प्रमुख रूप से जो टायरानोसोरस रेक्स प्रसिद्ध थे। शोधकर्ताओं ने उत्तरी अमेरिका के सुदूर उत्तर में डायनासोरस का जीवाश्म पाया है जो कि 79 मिलियन वर्ष पुराना है। इसी जीवाश्म के आधार पर कनाडा के अल्बर्टा में वर्ष 2010 में पाए गए डायनासोर के जीवाश्म के बारे में पता लगाया गया था। तो टायरानोसोर जो थे उनके जीवाश्म से क्रिटेशियस युग को समझने में आसानी होगी, ऐसा वैज्ञानिकों का मानना है, शोधकर्ताओं का मानना है, क्योंकि इस काल में जो मतलब टायरानोसोरस थे वो पृथ्वी पर घूमते थे। तो क्रोटेशियस एक भूवैज्ञानिक अवधि है जो कि लगभग आज से मतलब 2020 से 145 से एक मिलियन वर्ष पहले तक थी। यह एक मेसोजोइक युग थी जो कि मेसोजोइक युग की तीसरी और अंतिम अवधि मानी जाती है। तो ये समझा जा सकता है कि यदि इसके बारे में रिसर्च जो किया जा रहा है अगर परिणाम अच्छे आते हैं तो मानव सभ्यता को और समझने में यहाँ पर आसानी होगी, और जो डायनासोरस किस प्रकार से ख़त्म हुए इनके बारे में भी जो ऑथेंटिकेट अभी तक रिसर्च जारी है उसके बारे में भी जो अभी तक कह सकते हैं कि पहलू हैं उन पहलुओं को समझने में मदद होगा। अब हम बात करते हैं हमारे तीसरे टॉपिक के बारे में जो कि यहाँ पर national institute of govern smart government है। तो देखिए पंजाब के Mahatma Gandhi state institute of public administration और national institute of smart government ने पंजाब में ई गवर्नमेंट सेवाएं को हेतु क्षमता निर्माण के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो यह क्या है? तो देखिए इसके मुख्य बिंदुओं की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम देखेंगे कि एन आई एस जी राज्य में डिजिटल परिवर्तन के बुनियादी ढांचे के में कंप्यूटर हार्डवेयर, विशेष कर्मियों एवं सिविल सेवाओं तथा अन्य संगठनों के सिविल अधिकारियों के प्रशिक्षण के लिए सॉफ्टवेयर जैसी कंप्यूटर और इंटरनेट आधारित जो प्रौद्योगिकियां हैं उसके उपयोग के प्रशिक्षण देगा। तो national institute of smart governance के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए एन आई एस जी जो है ये वर्ष 2002 में कंपनी अधिनियम एक्ट मतलब यहाँ पर कंपनीज एक्ट 1957 की जो आधारा 25 के तहत एक सार्वजनिक निजी साझेदारी के रूप में बनाया गया था। इसमें 51% जो हिस्सेदारी होती है वो निजी क्षेत्र की होती है और 49% जो हिस्सेदारी होती है वो सार्वजनिक क्षेत्र की होती है। मतलब यहाँ पर कह सकते हैं कि जो गवर्नमेंट की हिस्सेदारी है वो 49% है और जो प्राइवेट सेक्टर की जो हिस्सेदारी है वो 51% है। तो एन आई एस जी केंद्र एवं राज्य सरकारों को ई गवर्नेंस के क्षेत्र में नागरिकों को बेहतर सेवा देने में मदद के लिए परामर्श प्रदान करता है।
इसके विज़न की बात करें तो इसका विज़न क्या है, तो इसका विज़न जो है वो ई गवर्नेंस के क्षेत्र में स्वयं को उत्कृष्ट केंद्र के रूप में स्थापित करना है, ई गवर्नेंस को जन केंद्रित बनाना जिससे उनको सरकारी सुविधाओं का लाभ मिल सके, ये इसका विज़न है। इसका मिशन की अगर हम बात करें तो इसका मिशन क्या है, तो इसके मिशन की अगर हम बात करते हैं तो सार्वजनिक और निजी संसाधनों के अनुप्रयोग को ई गवर्नेंस के क्षेत्र में सुविधाजनक बनाना के लिए इसका मिशन है। तो इसके मिशन में और भी क्या-क्या ऐसी चीज़ों को शामिल किया गया है, तो रणनीतिक योजना बनाना, फिर यहाँ पर परियोजना परामर्श देना, क्षमता निर्माण करना, अनुसंधान एवं नवाचार को बढ़ावा देना इसका मिशन है। इसके साथ साथ एन आई एस जी ने ई गवर्नेंस के क्षेत्र में श्रीलंका, दक्षिण अफ्रीका और वियतनाम सरकार के को भी साथ में काम करने के लिए इनवाइट किया, उनके साथ काम भी किया है और काम कर भी रही है। तो कहा जा सकता है कि हमारे देश में जिस तरीके से संचालित है, इसके साथ साथ हमने विदेशों को भी इसके बारे में बताया है ताकि वह हमारे जो ई गवर्नेंस सिस्टम है उसमें आकर के पार्टिसिपेट करे, कुछ सीखे और एक मतलब कल्चर का डेवलपमेंट करे ई कॉमर्स का। अब जो हमारा पांचवा टॉपिक है वो है यहाँ पर सिद्दी जनजाति, मतलब सिद्दी एक ट्राइब है, तो हम ट्राइब के बारे में हम जानेंगे। तो देखिए, भारतीय संसद में लोकसभा में ने ध्वनि मत से संविधान की जो अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन विधेयक 2019 को यहाँ पर पारित कर दिया है, जिसका इंग्लिश में नाम रखा गया है यहाँ पर the constitution scheduled tribes order amendment bill 2019। इसको यहाँ पर याद रखिए कहाँ पर पा-, पारित किया गया है, अभी यहाँ पर लोकसभा में पारित किया गया है, ये आपको याद रखना है, नहीं तो कभी क्या होगा कि आप तो स्टेटमेंट में राज्यसभा दे देगा और आप वहाँ पे कंफ्यूज हो जाएंगे। तो यहाँ पर अभी लोकसभा में पारित किया गया है, अभी ये बिल है, अभी ये कानून नहीं बना है। तो अगर मुख्य बिंदुओं की हम बात करें तो मुख्य बिंदु हम क्या पाते हैं, तो मुख्य बिंदुओं में हम ये पाते हैं कि इस विधेयक में परिवारा और तलवारा, ये देखिए परिवारा और तलवारा समुदायों को अनुसूचित जनजाति वर्ग में शामिल करने का प्रयास किया गया है ताकि उन्हें सरकार द्वारा प्रदान किए जाने वाले जो भी आरक्षण का है लाभ वो मिल सके। तो यहाँ पर दोस्तों समझ में यह आना चाहिए कि अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जनजाति किस प्रकार से डिफाइन होते हैं। तो देखिए, भारतीय संविधान के अंतर्गत आर्टिकल 366 का जो क्लॉज 25 है उसमें यहाँ पर अनुसूचित जनजाति के बारे में बताया गया है कि अनुसूचित जनजाति को किस प्रकार से डिफाइन करना है, किससे परमिशन मिलेगी। और आर्टिकल 366 का जो क्लॉज यहाँ पर 24 है, इसमें यहाँ पर एससी के बारे में बात की गई, मतलब अनुसूचित जाति के बारे में बात की गई है, और यहाँ पर अनुसूचित जनजाति के बारे में बात की गई है। उसी प्रकार से जब आर्टिकल 342 में आप आते हैं, यहाँ पर आर्टिकल 342 में, तो यहाँ पर इनकी डिफाइन डेफिनेशन दी गई है। यहाँ पर बताया गया है कि किस प्रकार से रखना है, बताना है, और यहाँ पर उनकी डेफिनेशन दी गई है। तो ये हम समझ सकते हैं, ये दोनों आर्टिकल है जो आपको विशेष रूप से याद रखना है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए। तो उस प्रकार से क्या होता है कि आर्टिकल 42 में, 342 में क्या होता है कि राज्य का जो राज्यपाल होता है वो रिकमेंड करता है राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति फिर उसकी इंपॉर्टेंस को देखते हुए उसको अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति का दर्जा देते हैं। तो ये आपको याद होना चाहिए। तो ये जो मैंने बताया है आपको कि जो परिवारा और तलवारा है इसको अनुसूचित जनजाति में शामिल करने के लिए जो प्रावधान है वो रखा गया है। तो ये आप पाएंगे कि जो बेलागवी है और धारवाड़ है कि जो सिद्दी जनजाति को इसमें शामिल किया जाएगा। तो ये दो जगह है, बेलागवी और धारवाड़ के जो जनजाति है उसको इसमें शामिल किया जाएगा। तो ये कुछ इस प्रकार से दिखाई देते हैं। तो देखिए अगर हम बात करें कि सिद्दी जनजाति के बारे में, तो सिद्दी जो लोग हैं ये इंडो अफ्रीकन आदिवासी समुदाय हैं। कौन है ये? ये यहाँ पर इंडो अफ्रीकन आदिवासी समुदाय हैं। ये हब्सी और बादशाह जैसे विभिन्न नामों से भी जाना जाता है इनको। दो अन्य नाम इनके हबशी और बादशाह भी है, ये भी आपको याद रखना सिद्दी के अलावा भी। सिद्दी लोग भारत के जो पश्चिमी तट है उस पश्चिमी तट के जो राज्य हैं जैसे गुजरात है, महाराष्ट्र है, कर्नाटक राज्यों में निवास करते हैं। ये मूल रूप से गुजरात के जूनागढ़ ज़िले में निवास करते हैं, मतलब इनका मूल जगह जो है वो गुजरात का जूनागढ़ है, लेकिन इसके अलावा भी ये महाराष्ट्र और कर्नाटक में भी निवास करते हैं। सिद्दी लोग ज़्यादातर रोमन कैथोलिक हैं, किंतु कुछ लोग हिंदू और इस्लाम धर्म का भी पालन करते हैं। इनका पहनावा पारंपरिक हिंदू और मुस्लिम पहनावे का संयोजन है, मतलब ये दोनों हिंदू और मुस्लिम जो कपड़े पहनते हैं, पहनावा है, उन दोनों का मिला जुला स्वरूप ये पहनते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। फिर भारत सरकार ने 8 जनवरी 2003 को सिद्दी जनजाति को अनुसूचित जनजाति की श्रेणी में वर्गीकृत किया था। सिद्दी विशेष रूप से कमज़ोर जनजातीय समूहों में से एक है। तो जो इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, विशेष रूप से कमज़ोर जनजातीय समूह को यहाँ पर पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप मतलब PVTGS इस ग्रुप को कहा जाता है। तो ये हमें समझना होगा किस प्रकार से जो मैंने आपको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न बनाया बताया कि किस प्रकार से इनको जनजाति का दर्जा दिया जाता है और जनजाति का दर्जा देने के बाद इनके क्या महत्व बढ़ जाती है, ये आपको समझना होगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर फाइबर, डार्क फाइबर के बारे में, जो कि हमारा सिक्स्थ टॉपिक है इस पूरे लेक्चर का। तो देखिए डार्क फाइबर की जब हम बात करते हैं तो तीन प्रमुख दूरसंचार सेवाएं प्रदाताओं, जिसमें से रिलायंस जियो, इन्फोटे इन्फोकॉम, फिर भारतीय एयरटेल और वोडाफोन आइडिया ने डार्क फाइबर का उपयोग करने के लिए राज्य द्वारा संचालित भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क लिमिटेड मतलब BBNL से संपर्क किया है। यह दूरसंचार सेवा प्रदाताओं को उनके पूंजीगत व्यय में कटौती करने में मदद करेगा। तो किस प्रकार से करेगा हम समझते हैं। देखिए BBNL की जो उपयुक्त अप्रयुक्त अवसंरचना का उपयोग ग्रामीण भारत में नेटवर्क का विस्तार करने और 4G सेवाओं के साथ साथ मोबाइल टेलीफोनी सेवाओं जैसे कि अन्य दीर्घकालीन विकास मतलब लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन मतलब LTE, यहाँ पर आपको याद रखना होगा कि जो LTE आप यूज़ करते हैं आपके मोबाइल में दिखाता है उसका नाम पूरा क्या है, तो उसका नाम इंग्लिश में यहाँ पर लॉन्ग टर्म इवोल्यूशन है और हिंदी में यहाँ पर दीर्घकालीन विकास कहा जाता है। योजनाओं के लिए किया गया है। तो डार्क फाइबर क्या है, इसके बारे में अगर हम बात करें तो देखेंगे कि जो डार्क फाइबर है यहाँ पर यह एक अप्रयुक्त ऑप्टिकल फाइबर है जिस जिसे बिछाया जा चुका है अभी तक, किंतु वर्तमान में जो फाइबर ऑप्टिकल संचार है इसका उपयोग नहीं किया जा रहा है। चूँकि फाइबर ऑप्टिकल केवल प्रकाश पुंज के रूप में सूचना प्रसारित करता है, जबकि डार्क केबल इसको संदर्भित करता है जिसके माध्यम से प्रकाश पुंजों को प्रेषित नहीं किया जा सकता। यह आपको समझना होगा कि जब ऑप्टिकल फाइबर होता है वह प्रकाश पुंज को एक जगह से दूसरी जगह बहुत तेज़ी से फैलता है, लेकिन जो डार्क केबल है यह जो है प्रकाश पुंजों को प्रेषित करने में सफल नहीं हो पाता है। अधिक बैंडविड्थ की जो आवश्यकता होने पर जो पुनरावृत्ति से बचने के लिए कंपनियां अतिरिक्त ऑप्टिकल फाइबर बिछाती हैं। इसे अनलिमिटेड फाइबर के रूप में भी जाना जाता है। फिर यहाँ पे एक नाम यूज़ किया गया था भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क लिमिटेड। तो बी बी एन एल की जब बात की जाती है तो भारत सरकार द्वारा कंपनी अधिनियम 1956 के तहत 1000 करोड़ रुपए की अधिकृत पूंजी के साथ स्थापित किया गया था, तो स्पेशल पर्पस व्हीकल्स के रूप में, तो यह एस पी वी के रूप में स्थापित किया गया था। यह सूचना और यह संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत आता है, मतलब ministry of communication and information technology के अंतर्गत यह कार्य करता है। इसे भारत में राष्ट्रीय ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क मतलब एन ओ एफ एन बनाने के लिए गठित किया गया है। यह भारत नेट परियोजना के लिए कार्यान्वयन कर एजेंसी है। तो ये भी आपको याद रखना होगा, भारत नेट योजना के लिए कार्यान्वयन एजेंसी है ये। तो ये जो भारत बी बी एन एल है, भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क लिमिटेड, किस प्रकार से मददगार साबित होगी हमारी जो टेक्नोलॉजी है, जो टेलीकम्युनिकेशन है उसको बढ़ाने में, यह मैं आपके ऊपर छोड़े जाता हूँ कि आप समझिए और जवाब देने की कोशिश करिए हमारे इस पूरे वीडियो के कंक्लूज़न में। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आप लोगों को छः टॉपिक समझाया है। इन्हीं छः टॉपिक पे अब मैं आप लोगों से कुछ सवाल पूछूंगा जिसका जवाब आप लोगों को कमेंट सेक्शन में देना है। पहला सवाल ये है यहाँ पे आप लोगों के लिए कि चिंदू यक्षगानम जो है वह किस राज्य से, से संबंधित एक लोकनाट्य है। दूसरा यहाँ पर थ्वाइट्स ग्लेशियर जो है वह किस तरह स्थित है, अंटार्कटिक में स्थित है या आर्कटिक में स्थित है, ये बताना है आपको। फिर तीसरा आपको जो प्रश्न मैं पूछूंगा वो पूछूंगा आपसे कि जो national institute of smart government govern government है, यह जो गवर्नमेंट, ये जो स्कीम है, ये प्रोजेक्ट जो है वह किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्य कर रहा है, किस कंपनी एक्ट के तहत यह कार्य कर रहा है, उसका आपको ईयर बताना है। फिर सिद्दी जनजाति जो है यह मूल रूप से भारत के किस राज्य से संबंध रखती है, और डार्क फाइबर जो प्रोजेक्ट है यह भारत सरकार के किस मंत्रालय द्वारा संचालित है। इन पांच सवालों के जवाब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिए ताकि मुझे समझ में आए कि आप लोग किस प्रकार से जानकारी एकत्रित करने में सफल हो रहे हैं इस पूरे वीडियो से।
दोस्तों, यदि आप हमारे इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए और बेल आइकन बटन दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आ जाए। यदि आप हमारे इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर भी आप हमारे जो पेज है उसे लाइक करिए और वहाँ पर जो लिंक दिया रहेगा उसके माध्यम से यूट्यूब पर जाइए और वहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन दबा दीजिए ताकि आपको जब भी हम एक वीडियो अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। यदि आप इस पूरे वीडियोस के पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे WisdomHub Study चैनल को टेलीग्राम पर जाकर के ज्वाइन करिए। वहाँ पे आपको सारे के सारे वीडियोस की जो पीडीएफ है वो मिल जाया करेगी और दिन भर के जो न्यूज़पेपर्स होते हैं वो भी आपको मिलता है और जो अच्छे कंटेंट होते हैं उनको मैं वहाँ पर डालता हूँ, तो आप यहाँ से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त और भी ज़्यादा आप जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं वीडियो के माध्यम से तो आप मुझे अनअकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पर मेरे द्वारा डिजाइन किए हुए 29 कोर्सेज है और वहाँ पर 300 से ज़्यादा वीडियोस है, तो वह भी आपको बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी आपके प्रिपरेशन में। ये जो लिंक दिए हुए फेसबुक के अंकित सिंह अनअकैडमी के नाम से आप सर्च करेंगे तो आपको वहाँ पर सारे पीडीएफ के लिए जो कह सकते हैं कि लिंक रहेंगे वो मिल जाया करेंगे। आपको दिन भर में जो भी करंट अफेयर अच्छे होते हैं, इन्फॉर्मेशन होती है, वो आपको अच्छे नोट्स के फॉर्म में मिल जाया करेगा। तो आप हमारे पेज को लाइक करिए अंकित सिंह अनअकैडमी के नाम से। और दोस्तों, ये जो UPSC 2020 Prelims की जो फैक्ट सीरीज है ये प्रतिदिन शाम को 7 से 7:30 बजे के बीच में आपको हमारे विजडम हब यूट्यूब चैनल पर मिल जाया करेगा। तो आप यहाँ पर फॉलो करिए और दोस्तों के साथ शेयर करिए। यदि आपको किसी प्रकार कोई डाउट होता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिए, हम कोशिश करेंगे 24 घंटे के अंतर्गत आपको रिप्लाई देने की कोशिश करें। तो मिलेंगे फिर से एक नई जानकारी के साथ, एक नई ऊर्जा के साथ। हैव ए गुड डे। जय हिंद, जय भारत।